हेलो एंड welcome, स्वागत है आपका SamajikGyan पे। आज हम major landform of the earth के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। इसके की पॉइंट्स जो मेन इंपॉर्टेंट वो थे वो मैंने इससे पहले दे दिए हैं आपको, आप एक बार उसको गो थ्रू कर लेना, तो आप जब ये क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है what are the major landform. ये जो छः क्वेश्चन है ये सारे मैंने आगे आपको एक एक क्वेश्चन का क्वेश्चन वाइज आंसर दिया है। फर्स्ट क्वेश्चन है what are the major landform. Major landform क्या है? तो तीन ही तरह की होती है, माउंटेन, प्लेटू और plain. These are the three major landforms. ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन है what is the difference between mountain and plateau. Mountain और प्लेटू के बीच में क्या फ़र्क है, पर्वत और पठार में क्या फ़र्क है? तो इसमें फ़र्क क्या है कि a mountain may have a small summit of a broad base but a plateau is flat top table standing above the surrounding areas. ये बेसिक फ़र्क है इसमें कि माउंटेन में क्या है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस तरह से होता है और उसमें वनस्पतियाँ, पेड़ पौधे, बहुत सारे जीव जंतु भी रहते हैं। लेकिन प्लेटू क्या है, टेबल टाइप का वो होता है, ज़मीन से उठा हुआ पोर्शन होता है जो आसपास की ज़मीन से ऊंचा होता है, ठोस होता है और उसमें कोई बड़े-बड़े पेड़ पौधे नहीं उगते, छोटे मोटी झाड़ियाँ वगैरह उगती हैं, लेकिन वहाँ ज़्यादा बड़े, जैसे पहाड़ों पे अच्छी वर्षा होती है, पानी की जगह मिलती है वहाँ पे और वहाँ पे बहुत सारे पेड़ पौधे होते हैं, उस तरह का जो सिस्टम है वो प्लेटू में संभव नहीं है। और example of mountain Himalayan mountain range है और एग्जाम्पल ऑफ प्लेटू है डेक्कन का प्लेटू। यहाँ पे बहुत सारा क्या होता है, मिनरल डिपॉजिट होता है, ये याद रखिएगा। थर्ड क्वेश्चन है what are the different types of mountain. Mountain जो कितने प्रकार के होते हैं? तो माउंटेन तीन प्रकार के होते हैं, फोल्ड माउंटेन, ब्लॉक माउंटेन और वॉल्केनिक माउंटेन। फोल्ड माउंटेन आपका हिमालय वाला है, जैसे मैंने आपको बताया था कि इसमें क्या होता है, एक लेयर है वहाँ पे, पहले टेथिस सागर था, फिर नीचे से पठार वाला हिस्सा जो पेनिसुलर इंडिया है वो आके उससे टकराया ज़ोर से, तो जो वो जगह थी वो क्या हुई, फोल्ड की तरह से ऊपर उठ गई और ये नए फोल्ड, यंग फोल्ड माउंटेन है। ब्लॉक में तीन हिस्सों में होता है, एक हिस्सा ऊपर को चला जाता है और एक हिस्सा नीचे को धंस जाता है, जैसे इमेज आप यहाँ पे देख रहे हैं। और वॉल्केनिक माउंटेन जो ज्वालामुखी की वजह से बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है how are mountain useful to man.
पहाड़ जो हैं वो इंसानों के लिए किस तरह से फ़ायदेमंद हैं। Mountain are useful to man a variety of ways. First है mountains are store house of water which is basic need of human being. क्या है ये? स्टोर हाउस है, जल को इकट्ठा करने का स्रोत है ताकि जो लोग हैं उसको इस्तेमाल कर सकें। बेसिक नीड है हमारी पानी। Reservoirs are made and the water is harassed harnessed for the use of people. Reservoirs भी वही है, पानी के जो इकट्ठे किए हुए स्रोत रहते हैं, जल स्रोत उनको कहते हैं, पानी से बनते हैं जो लोगों के इस्तेमाल में आते हैं। Water is use for irrigation and generation of hydro electricity. Irrigation का मतलब होता है सिंचाई और हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का मतलब होता है बिजली बनाने के लिए। देखिए जितना कुछ पानी से रिलेटेड है वो हाइड्रो, हाइड्रोलिक्स, जैसे हाइड्रोलिक्स है तो क्या है कि वो यंत्र हैं जो पानी की उसके लिए यूज़ किए जाते हैं, ठीक है, पानी को इस्तेमाल करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। जैसे आप पंप, मोटर पंप वगैरह देखते हो तो वो सारे हाइड्रोलिक्स की कैटेगरी में आते हैं। लास्ट है इसमें mountain provides an idyllic site for tourist, tourist they visit the mountain for their scenic beauty. अब जो माउंटेन है वहाँ पे क्या करते हैं लोग, घूमने जाते हैं अपना, मतलब उसमें रॉक क्लाइंबिंग भी करते हैं, पहाड़ों पे चढ़ते हैं और अपना खाते पीते हैं, बाहर आउटिंग करते हैं, तो उसके लिए भी माउंटेन जो है वो एक आइडियल प्लेस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है how are plain formed. मैदान कैसे बनते हैं? Plains are generally formed by rivers and their tributaries. The rivers flow down the slope of the mountains and erode them. They carried forward the eroded material, then they deposit their load consisting of stone, sand and silt along their courses in their valleys. It is formed these deposits that plain are formed. Plain जो है वो रिवर, नदी और उसकी ट्रिब्यूटरीज यानी सहायक नदियों की वजह से बनते हैं। ये नीचे की तरफ को बहती हैं, स्लोप की तरफ, ढलान की तरफ बहती हैं और अपने साथ मिट्टी काट के लाती हैं। इरोडेड मटेरियल का मतलब काटाव करके जो भी लाती है, मिट्टी है, पत्थर है। सिल्ट जो होता है वो होता है गीला कचरा, गीला जो उसके अंदर से गर्द वो रहता है ना, गंदगी जो रहती है, एक तरह से दलदली टाइप का। There along their courses in the valley वो सब लेकर आती है और जब भारी होती है तो वैली में बिछा के आगे बढ़ जाती है। Why are the river plain thicky, thickly populated? The people plain, the river plains are very suitable for human habitat, habitation. People get flat, flat land for building house and for cultivation. The soil of the river plain is very fertile, hence people live here and cultivate, Cultivate land for their living. लोग क्या करते हैं, जो प्लेन मैदानी इलाके होते हैं वो ज़्यादा डेंस होते हैं, मतलब डेंस का मतलब क्राउडेड होते हैं। किस मामले में? पॉपुलेशन के मामले में, क्योंकि जो वहाँ की इन्वायरमेंट होता है, हैबिटेशन का मतलब जो वहाँ का इन्वायरमेंट होता है वो सबसे ज़्यादा ह्यूमन बीइंग को सूट करता है। सर्दी गर्मी बरसात फसल भी वो वहाँ ज़्यादा उगा सकते हैं, प्लेन जगह पे वो अपने घर भी बना सकते हैं, इसलिए लोग ज़्यादा रहते हैं मैदानों में।
Why are mountain thinly populated? Life is very difficult in mountain areas because of harsh climate. It is quite difficult to grow crop, build houses and road in a mountain. Hence, people do not prefer to live here. Why are mountain thinly populated का मतलब कि क्यों पहाड़ों पर जो जनसंख्या है वो कम होती है। उसका मेन रीज़न है कि यहाँ की लाइफ बड़ी डिफ़िकल्ट है। अ, कभी भी बाढ़ आ जाती है, कभी भूकंप से भी घर तहस नहस हो जाते हैं, कई बार बादल फटने की वजह से भी दिक्कत आती है। और यहाँ पे खेती बाड़ी मुश्किल है, घर बनाना भी बड़ा कठिन काम है, रोड वगैरह पहाड़ों पे बनाने बड़े कठिन हैं। तो इसी वजह से लोग जो हैं वो जो इजी लाइफस्टाइल चाहते हैं वो पहाड़ों पे बसना पसंद नहीं करते, हाँ घूमने के लिए जाना पसंद करते हैं। और इसीलिए जो बेसिकली जितने भी पहाड़ी इलाके हैं वहाँ का जो मेन अर्निंग का सोर्स है वो टूरिज़्म है। जब टूरिज़्म बंद हो जाता है तो ये लोग परेशानी में आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, tick the correct answer. The mountain differ from the hill in terms of elevation. Mountains जो हैं वो पहाड़ियों से अलग होते हैं ऊंचाई के हिसाब से। जहाँ ऊंचाई ज़्यादा होती है वो माउंटेन है, जैसे हिमालयन माउंटेन रेंज है, और उसके अलावा छोटे-छोटी पहाड़ियाँ जो रहती हैं वो हिल्स कहते हैं। उसके बाद है glacier are found in mountain. The Deccan plateau is located in India. The river Yangtze flows in China. The important mountain range of Europe is the Alps.
Fill in the blanks. A plain is an unbroken flat or a low level land. जो मैदान होते हैं वो क्या है? अनब्रोकन होते हैं, टूटे फूटे नहीं होते, प्लेन जगह होती है, समतल जगह होती है और निचला इलाका होता है। The Himalayas and Alps are example of young fold type of mountain. Alps और हिमालय जो हैं वो क्या है? ये नए बने फोल्ड माउंटेन हैं। Plateau areas are rich in mineral deposit. मैंने जैसे आपको पहले भी बताया कि प्लेटू में कुछ फसलें नहीं उगा सकते आप, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, मिनरल्स बहुत पाए जाते हैं, क्योंकि ये मिनरल्स की वजह से ही ये जो एरिया होता है बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, एकदम पथरीला टाइप का।
जैसा आप देख रहे हो यहाँ बड़े बड़े पेड़ नहीं होते, छोटी मोटी घास और झाड़ झंकाट वगैरह ही होती है। The range is a line of mountain. Range क्या होती है? लाइन होती है, मतलब कतार में पहाड़ होते हैं तो उनको रेंज कहा जाता है। जैसे हिमालयन रेंज, कतार में पहाड़ है, ठीक है ना, उत्तर से लेके पूर्व तक चले जाते हैं ये। आप उत्तर में कश्मीर में जो पहाड़ है उन्हीं की रेंज, उन्हीं की ही पहाड़ियों की श्रृंखला जो है वो आपको सेवन सिस्टर यानी नॉर्थ ईस्ट में भी देखने को मिलती है, सिक्किम वगैरह तक चली जाती है। The plain areas are most productive for farming. मैदान जो है वो प्रोडक्शन के हिसाब से, किसानी, खेती किसानी के हिसाब से बहुत ज़्यादा उपयोगी ले लैंड या क्षेत्र होता है। That's all, ये सारे क्वेश्चन थे। I hope आपको इससे हेल्प मिली होगी। और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.